नमस्ते दोस्तों, Vandana's Cake Gallery में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ रसमलाई केक। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल मार्केट जैसा, जी नहीं, ये मार्केट से भी अच्छा बनने वाला है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने इसे कर दिया है तीन लेयर में कट और उसके बाद मैं इसे सोक करूँगी नॉर्मल वाटर से। जी नहीं, इसे मैं सोक करने वाली हूँ रसमलाई के रस से। जी हाँ फ्रेंड्स, इसे हम करेंगे रसमलाई के रस से अच्छे से सोक। और उसके बाद फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे एक बात और बताना चाहूँगी कि जब मैंने इसका प्रीमिक्स बनाया था तो इसमें मैंने थोड़ा सा शुगर कम डाला था, क्योंकि रसमलाई के रस में ऑलरेडी बहुत शुगर होता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी चीनी की मात्रा अपने प्रीमिक्स में कम कर दी थी, ताकि इसका जो स्वीट है एक बैलेंस हो सके। तो देखिए यहाँ पर मैंने कर दिया है रसमलाई के रस से अच्छे से सोक, और उसके बाद मैं इस पे लगाऊंगी अपनी क्रीम। दोस्तों आप देख सकेंगे कि मेरा यहाँ पर क्रीम कितना ज़्यादा स्टिफ है। क्या आपकी क्रीम भी लूज़ पड़ जाती है? अगर हाँ तो आप मुझसे कमेंट करके पूछिएगा, मैं इसकी भी रेसिपी आपसे शेयर करूँगी कि क्रीम को कैसे और कितना विप करें कि आपकी क्रीम स्टिफ रहे और वो लूज़ बिल्कुल भी ना पड़े। दोस्तों मेरे घर में कोई एसी नहीं है, मैं बिना एसी के काम करती हूँ और मेरी क्रीम बिल्कुल भी लूज़ नहीं पड़ती है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने मैं यहाँ पे अब रख रही हूँ रसमलाई के छोटे-छोटे पीसेस। दोस्तों रसमलाई डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, क्योंकि ये रसमलाई केक है और हमें रसमलाई तो चाहिए ही। तो इसलिए यहाँ पर मैं अच्छे से रसमलाई लगाऊंगी ताकि हर बाइट में आपके मुंह में रसमलाई आए। तो फिर मैं अब यहाँ पे ले लूँगी अपनी केक की दूसरी लेयर और उसको भी कर दूँगी मैं रसमलाई के रस से सोक। दोस्तों ये जो बाहर में क्रीम निकलता हुआ दिख रहा है ना, उसे स्क्रैप करना बहुत ज़रूरी है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसे स्क्रैप करना क्यों ज़रूरी है। दोस्तों अगर आप इसे स्क्रैप नहीं करेंगे तो आपके केक का शेप बिगड़ सकता है और आपको अपने शेप, केक के शेप का पता ही नहीं चलेगा। इसलिए जब भी क्रीम बाहर आती जाए आप उसे स्क्रैप उसी टाइम पे करते जाए ताकि आपके केक का शेप जो है बिल्कुल मेंटेन रहे। अब यहाँ पे मैं सेम प्रोसीजर फॉलो करूँगी। इसे भी रसमलाई के रस से सोक करने के बाद इसके ऊपर क्रीम लगाऊंगी और उसके ऊपर रसमलाई के पीसेस रखूँगी। मैं हमेशा अंगूरी रसमलाई लेना पसंद करती हूँ क्योंकि ये हाफ के जी का केक है तो इसके ऊपर छोटे-छोटे रसमलाई के पीसेस ही अच्छे लगते हैं। बड़ा वाला रसमलाई कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाता है हाफ़ के जी के केक के लिए, इसलिए मैं यहाँ पर छोटे-छोटे रसमलाई ही यूज़ करने वाली हूँ। यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि जब आप मार्केट से रसमलाई केक ख़रीदते हैं तो वो रसमलाई क्रस्ट से रसमलाई केक बनाते हैं, तो उसकी सेल्फ लाइफ ज़्यादा होती है, पर हम यहाँ पर फ्रेश रसमलाई से रसमलाई केक बना रहे हैं, तो इसलिए इसकी सेल्फ लाइफ जो है थोड़ी कम होती है मार्केट के रसमलाई केक से। इसलिए हम इसे तीन से चार दिन तक स्टोर करके खा सकते हैं। और हाँ, ये बात आप अपने कस्टमर को ज़रूर बताएं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं हर बार अपने क्रीम को अच्छे से स्क्रैप करती जाती हूँ ताकि इसका शेप बिल्कुल मेंटेन रहे, बिल्कुल भी आड़ा तिरछा ना हो। तो दोस्तों, जब आप भी केक बनाएं तो इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखें ताकि आपकी भी केक जो है एक परफेक्ट शेप में बने। जैसा कि मैंने अपने पहली वीडियो में बताया था और इस वीडियो में भी बता रही हूँ कि मैं केक को क्रम कोट करके मैं इसको कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखती हूँ ताकि उसके छोटे-छोटे क्रम्स जो हैं वो केक के ऊपर ना आए जब हम फाइनल फिनिशिंग केक को देते हैं। तो आधा घंटा सेट होने के लिए उसके बाद मैं इसके ऊपर करूँगी क्रीम की फाइनल फिनिशिंग। दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक मिस्टेक कर दिया था, मुझे इस केक को येलो कलर में बनाना था और मैंने इसे वाइट कलर से कवर कर दिया था। तो इसको मैं येलो कैसे बनाऊँ, फिर मुझे एक आइडिया आया और फिर जो आइडिया आया वो आप आगे देख सकते हैं। फिर मैंने सिलिकॉन ब्रश में येलो कलर थोड़ा सा लगा के और उसके ऊपर ऐसे स्टॉक्स दे दिए, जिससे हमारा एक सुंदर सा पैटर्न बन के तैयार हो गया। और आप देख सकते हैं ये कहीं ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अगर मैं इसको येलो कलर से कर देती तो शायद इतना अच्छा पैटर्न इसमें बन के नहीं आता। और मैं यहाँ पे अपने क्रीम में येलो कलर डाल रही हूँ और एक ओपन स्टार नोज़ल लेके एक सुंदर सा पैटर्न बनाने वाली हूँ। दोस्तों, ये बहुत खूबसूरत डिज़ाइन था, मुझे तो सच में बहुत पसंद आया था और आई होप कि आपको भी बहुत पसंद आएगा। दोस्तों, मैं साथ ही साथ एक और केक भी बना रही थी, तो इसमें आप देख सकते हैं थोड़ा सा मेरा क्रीम जो है रेड कलर में भी है, पर इसका एक बहुत ही प्यारा सा कलर बन के तैयार हुआ था, हल्का रेड और येलो मिला के। तो आप देखिएगा बहुत ही सुंदर इसका कलर बन के आया था। तो अब मैं यहाँ पे एक साइड से यानी कि एक किनारे से क्रॉस करते हुए एक सुंदर सा और सिंपल सा डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। दोस्तों, ये बहुत खूबसूरत बन के तैयार हुआ था। आप मुझे ध्यान से देखेंगे तो आपको ये पैटर्न समझ में आएगा कि मैं कैसे इसको बना रही हूँ। कुछ नहीं करना है, बस हमें राइट से लेफ़्ट और लेफ्ट लेफ़्ट से राइट लेते हुए इस डिज़ाइन को बनाते जाना है।
और उसके बाद मैं इसके ऊपर अपने अंगूरी रसमलाई रख दूँगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा था। दोस्तों, मैंने पहले भी बताया था कि ये हाफ़ के जी का केक है, इसलिए मैंने इसमें छोटे वाले रसमलाई लिए थे ताकि ये देखने में सुंदर लगे और ज़्यादा बड़ा वाला लेने से ऑड लगता है, इसलिए मैं यहाँ पर छोटे वाले रसमलाई ही यूज़ कर रही हूँ। और मैं यहाँ पे उसी नोज़ल से बॉर्डर बना दूँगी। दोस्तों, ये बॉर्डर बनाना भी बहुत इजी होता है, बस हमें थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। शुरू शुरू में मुझसे भी ये अच्छे से डिज़ाइन नहीं बन पाती थी, पर अब मैं बना लेती हूँ। और ये कैसी बन के तैयार हुई है आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अब मैं यहाँ पे गोल्डन कलर के छोटे बड़े बॉल्स लगा रही हूँ। दोस्तों, आई होप आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी और मेरी वीडियो आपको ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी होगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। ऐसे ही मैं आपके लिए छोटे-छोटे टिप्स लेकर आती रहूँगी अपने वीडियोस में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।